संगत से गुण आते हैं, संगत से गुण जाएं, लोहा जड़ा जहाज में, पानी में उतराएं जीवन में संगत का बहुत बड़ा प्रभाव है आप माबाप को ऐसा बनना है, ऐसा बनना है कि आपके बच्चों को किसी और का एक्जामपल ना देना पड़े अरे आपके बच्चे ये कहें कि मेरे पिता जी ने जो श्ट्रगल किया है वो सीखने लाइक है मेरे पिता जी ने जो कामयावी पाई है वो सीखने लाइक है तो आपके बच्चे आपसे ही सीखें, औरों से क्यों सीखें? उसके लिए आपको योग बनना पड़ेगा सीखना पड़ेगा दुरुभ जी मालाज अपना सीख थे आप भी अपने बच्चों से कहा करो आज कल की मम्मियां पोयम याद कराती हैं बच्चों जौनी जौनी कुछ बच्चों को तो मम्मियों ने विगाड रखा है बाद मैं फिर रोती है मम्मियाँ बेटा परिशान करता है तुमने पोयम याद कराया तो परिशान करेगा ही गीता के शलोक याद क्यों नहीं कराये थे कोई महमान आता है बेटा पोयम सुनाओ जोनी जोनी अस पापा वाली सुनाओ ये क्यों नहीं कहते के बीटा गीता का श्लोक सुनाओ सर्व धर्मान परित्यज्य सुनाओ कर्मन्ने वाधि कारस्ते वाला श्लोक सुनाओ धर्मक्षेत्र कुरक्षेत्र वाला श्लोक सुनाओ परित्राणाय साधुनाम वाला श्लोक सुनाओ गीता ने याद गीता याद नहीं कराई रामचरितमानस की चौपाईयां याद नहीं कराई पोयम याद करा दिया तो पोयम याद करकर के फिर पहनाता है हाँ, परेशान करता है बाद में फिर रोते हो आप लो संसिकार आपने ही बिगाड दिये बच्पन से ही भगवान का चिंतन हो घर का वातावरण भक्ति मैं हो